Hello friends, welcome to my channel. Hopefully आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको 11 jpsc से रिलेटेड notification से रिलेटेड सिलेबस चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा है, वैकेंसी कितनी होगी, तमाम बातों की जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ इस वीडियो में। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सही टाइम पर सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो झारखंड के तमाम जो स्टूडेंट 11 jpsc की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये अपडेट आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। कैसे, पहले मैं बताती हूँ। मेंस एग्ज़ाम जो होगा 11th jpsc का, पहले जो था रिटर्न होता था मेंस में, और रिटर्न में जो लैंग्वेज पेपर होगा वो पहले आ, सारे जो थे वो लिखना पड़ता था, रिटर्न में होता था, लेकिन अब जो होगा वो ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में होगा। उम्मीद है ये कि पॉसिबिलिटी है कि सिलेबस चेंज होगा, सिलेबस भी चेंज हो सकता है और सिलेबस के साथ साथ आपका पैटर्न भी चेंज हो सकता है। सिर्फ लैंग्वेज पेपर में आप लोग ध्यान से सुनिएगा, अगर चेंजेस होना होगा तो लैंग्वेज पेपर चेंज होगा और लैंग्वेज पेपर में मतलब कि ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में, सिर्फ ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में ओ एम आर शीट पर आपका ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में आपका एग्ज़ाम होगा और साथ ही साथ आपका सिलेबस भी चेंज हो सकता है कि आपका जो खोरठा हो गया, नागपुरी हो गया या फिर अदर आपका जो लैंग्वेज पेपर है उसमें आपका जो है आ, आपका कुछ टॉपिक्स जो होंगे कुछ ऐड किए जाएंगे, कुछ हटाए जाएंगे, ऐसा हो सकता है। लेकिन ये सारी जो चीज़ें हैं कब मतलब कि कब ऐड होगा, कब हटाया जाएगा, तो देखिए कैबिनेट में पास जब हो जाएगा तभी अच्छी तरह से पता चल पाएगा कि न्यू सिलेबस क्रिएट हो पाएगा। तो आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, कैबिनेट में जब तक पास नहीं होगा तब तक ये कंफर्म नहीं होगा कि सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा। लेकिन ऐसा तमाम बातों की जानकारी पूरे मीडिया में भी चल रही है, सारे यूट्यूब पर भी चल रही है। तो आप लोग थोड़ा सा और वेट कीजिए, कैबिनेट में पास होगा तो अच्छे तरह से पता चल पाएगा कि कौन-कौन से टॉपिक ऐड हो रहे हैं, कौन-कौन से टॉपिक छूट रहे हैं और ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में हो रहा है या फिर से रिटर्न हो रहा है। तमाम चीज़ें जो है वो कैबिनेट के मीटिंग में पास हो जाएगा तो अच्छे से पता चल पाएगा। अब हम लोग बात करते हैं notification की, कब notification आएगा और कितनी सीट होंगे। तो जो notification आने वाला है, हो सकता है कि आपको मार्च में नहीं दिखे, फरवरी में ही दिख जाए। पूरी पूरी उम्मीद है कि 11th jpsc का notification या तो फरवरी में ही आ सकता है, या तो बहुत जल्द आ जाएगा तो फरवरी में ही आ जाएगा और नहीं तो मार्च में आना पक्का है। तो बार बार मैं 11th jpsc से रिलेटेड मैं आपको notification अपलोड करते रहती हूँ।
कि कैसा क्या चल रहा है, सारी बातें जो तमाम बातें जो चलती हैं और सारी बातों की जानकारी मैं आप तक पहुंचाती हूँ। तो notification तो बहुत जल्द आ ही रहा है, मार्च में नहीं देख के हो सकता कि फरवरी में ही दिख जाए और नहीं तो मार्च में आएगा ही notification. तो आप लोग तैयारी करते रहिए। आप लोग को मैं बार बार बताती हूँ, इन्फॉर्म करते रहती हूँ कि समय अब नहीं है आपके पास, इसके बाद कब notification आएगा इसका वेट मत कीजिए। इसी में आपको अपना नैया पार लगाना है, आपको पढ़ना है। इस बार सीटों को भी संख्या ज़्यादा हो सकती है, 400 से 500 के बीच में आपको सीट देखने के लिए भी मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे क्वांटिटी में सीट है। तो फ्रेंड्स, आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे लगे होंगे और आप लोग अपना प्रिपरेशन ज़ोरदार तरीके से स्टार्ट कीजिए, नहीं तो एग्ज़ाम का notification भी आ जाएगा, आपका सब कुछ हो जाएगा और आप फिर बोलेंगे कि नहीं इस बार सिलेक्शन नहीं होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए। आप लोग अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि प्रिपरेशन अगर अभी से स्टार्ट नहीं करेंगे तो आपका, आपका एग्ज़ाम में आपको इससे बेनिफिट जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छे लगे होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सही टाइम पर सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके। Thank you so much for watching this video.